ब्लॉक पंचायती राज विवस्था ग्रामीर भारत की स्थानिय स्वशासन की प्षणाली है गाओं का जमीनी स्थर पर विकास हो इसलिए सभी राज्यों में स्थानिय स्थर पर ग्रामीर क्षेत्रों में पंचों और सर्पंचों को नियुक्त किया गया है सभी ग्रामेर्ट शेत्रों का विकास हो ये सुनिश्चित करने के लिए पंचायती राज विवस्था की त्री स्तरिये सनरचना की गई पंचायती राज की त्री स्तरिये सनरचना में ग्राम स्तर से उपर अर्थात मध्यवर्ती स्तर पर ब्लॉक पंचायत होती है ब्लॉग पंचायत को पंचायत समिती तथा प्रखंड स्तरिये पंचायत के नाम से भी जाना जाता है ब्लॉग पंचायत की भूमेका एक जिले के अनदर कई तेहसील या प्रखंड होते हैं पंचायत समिती भारत में तैसील स्तर पर एक स्थानिय सरकारी संस्था है ये तैसील के गाओं के लिए काम करती है जिन्हें विकास खंड कहा जाता है पंचायत समिती ग्राम पंचायत और जिला प्रशासन के वीच की कड़ी का काम करती है पंचायत समिती का चिनाव इन विकास खंडों में जन संख्या के आधार पर पंचायत समिती के सदस्यों की संख्या का चिनाव किया जाता है लगभग 5000 की आबादी पर एक पंचायत समिती सदस्य को चिनने का प्रावधान है इन सदस्यों का चनाव ग्राम पंचायतों के सदस्यों की तरह ही सीधे तोर पर जिनता करती है इन्ही पंचायद समिती के सदस्यों द्वारा ब्लॉक स्तर पर ब्लॉक प्रमुक पंचायद समिती के अध्यक्ष यानी प्रेजिडेंट का चिनाव किया जाता है और इन्ही अध्यक्षों की सहायता से सभी योजनाएं बनाई जाती है ब्लॉक पंचायद की जिम्मेदारियां ब्लॉक पंचायद के विभिन्नकारे होते हैं जो इस फ्रकार हैं केंद्र तथाग राज्य सरकार एवं जिला परिशिक द्वारा सौपे के कार्यों को पूरा करना ब्लॉक पंचायद की जिम्मेदारी है पंचायद समिती का वार्षिक योजना बजट पेश करना और कृशी एवं उद्ध्यान का विकास करना ब्लॉक पंचायद की जिम्मेदारी है किसां खेटी की नई योजनाओं को अपना सकें इसके लिए प्रिशिक्षन का इंतजाम करना ब्लॉक पंचायद का दायित हो है पशुपालन एवंपशु चिकित्स सेवा का विकास एवं विस्तार करना भी ब्लॉगप पचायद का कार्य के लिए जल की व्यवस्था करना तथा जल सन्रक्षा एवं जलापूर्ती योजनाय बनाना ब्लॉक पंचाय के कार्य हैं शिक्षा के लिए प्रात्मिक विद्याले भवनों का नर्मान तथा मरम्मत करवाना भी ब्लॉक पंचाय का उत्तर दायत्व है स्वास्त एवं परिवार कल्यान कारिक्रमों को संचालिक करना तथा महिलाओं एवं बच्चों के विकास कारिक्रमों का निर्मान करना ब्लॉक पंचाय के कार्य हैं प्राक्रतिक आपदाओं के दौरान जोखिम लोगों को राहत प्रदान करना भी ब्लॉग पंचायत के उत्तरदायत वहें कमजोर वर्गों विशेशकर SCST वर्ग के कल्यान हितु सरकार द्वारा चलाए गई योजनाओं से अफगत कराना भी ब्लॉग पंचायत का उत्तरदायत्व है पंचायत समिती के कारे इवंदायत्व पंचायती राज अरिनियम द्वारा पंचायत समिती को महत्वपूर्ण जिम्मिदारियां दी गई हैं विकास खंड स्तर पर ग्रामीड जरूरतों के हिसाब से पंचायत समिती योजनाओं बनाती हैं जिससे ग्रामीड ख्षेत्रों का संपूर्ण विकास हो सके आपकी सोच आपका विश्वास तै करेगा गाउं का विकास